Hello students, welcome to my channel. Numerical methods के Lecture-3 में आज हम concept of significant digits and error in number को डिस्कस करेंगे। सिग्निफिकेंट फिगर के कंसेप्ट को समझने के लिए हम एक कॉमन एग्जाम्पल लेते हैं स्पीडोमीटर का। ऑटोमोबाइल्स के अंदर स्पीडोमीटर एंड ऑडोमीटर्स यूज़ होते हैं। हम ये फिगर से देख पा रहे हैं, इस पार्ट को हम स्पीडोमीटर बोलते हैं and this part is known as odometer. यहाँ पे ये जो पॉइंटिंग डिवाइस है इस पॉइंट पे पॉइंट कर रही है। अगर हमसे पूछा जाए कि ये कितने किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रैवल कर रही है ये कार, तो कुछ लोगों का आंसर ये होगा कि 48 किलोमीटर पर आवर है और कुछ लोग ये बोलेंगे कि 49 किलोमीटर पर आवर है। ये सब लोग अपनी अप्रॉक्सीमेशन बता रहे हैं। अगर हम ये फाइनलाइज कर दें कि आपको ये जो वैल्यू है वो up to one decimal place तक बतानी है, तो कुछ लोगों का ओपिनियन होगा कि 48.8 किलोमीटर पर आवर है और कुछ लोग ये बोलेंगे कि ये 49.9 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल कर रही है। ये वैल्यू जो हम इंडिकेट कर रहे हैं सिर्फ ये अप्रॉक्सीमेशन के ऊपर डिपेंडेंट है, हमें एग्जैक्टली वैल्यू नहीं पता। ये एक लिमिटेशन हो सकती है इंस्ट्रूमेंट की, हम सब कुछ अप्रॉक्सीमेशन से बता रहे हैं, तो हम एक्चुअल क्लेम नहीं कर सकते कि जो इस पॉइंट की, जिस चीज़ को ये पॉइंट कर रहा है, एक्चुअल वैल्यू कितना है। इस प्रॉब्लम से डील करने के लिए सिग्निफिकेंट फिगर्स का कंसेप्ट आया, क्योंकि जो सिग्निफिकेंट फिगर है वो हमें एग्जैक्ट वैल्यू डिफाइन करता है कि कितना पॉइंट तक हमें इन वैल्यूज़ को कंसिडर करना है। ठीक है, नेक्स्ट हम मूव करते हैं इसकी डेफिनेशन के ऊपर। The definition of significant digit. Significant digit हमें इस कंसेप्ट से बताती है कि वैल्यू, एक्चुअल वैल्यू क्या है उसको डेजिग्नेट करती है, क्योंकि जनरली जो भी न्यूमेरिकल वैल्यूज हम कैलकुलेट करते हैं उसके अंदर सभी अप्रॉक्सीमेशन के ऊपर ही वो डिपेंडेंट होती है। अगर हम सिग्निफिकेंट फिगर्स का कंसेप्ट यूज़ करते हैं तो हम लास्ट की वैल्यूज़ को अप टू सिग्निफिकेंट डिजिट तक रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं और हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू जो है वो ऑब्टेन हो जाती है। दैट्स वाई हम सिग्निफिकेंट फिगर्स को यूज़ करते हैं। सिग्निफिकेंट डिजिट्स वो डिजिट हैं जिनको हम कॉन्फिडेंस के साथ यूज़ कर सकते हैं कि एग्जैक्टली हमारे पास इतनी ही वैल्यू होगी। ये अप्रॉक्सीमेशन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होती, जो न्यूमेरिकल एनालिसिस के अंदर हमें अप्रॉक्सीमेशन करनी पड़ती है। सिग्निफिकेंट डिजिट के अंदर ऐसा कुछ नहीं होता। सिग्निफिकेंट डिजिट्स को फाइंड आउट करने के लिए एक रूल का यूज़ किया जाता है। वो रूल ये कहता है, the number of digits in a number excluding the leading zeros are called significant digits. एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं। हमारे पास एक वैल्यू है 0.00378। कहा, रूल के अंदर कहा जाता है कि जो लीडिंग जीरोज़ है उसको रिमूव करके जितनी वैल्यूज़ आपकी रिमेनिंग बचेंगी वो आपका सिग्निफिकेंट डिजिट है। लीडिंग जीरोज़ का मतलब होता है जो आगे आपके जीरोज़ लगी हैं। बाद की वैल्यूज़ कितनी है 378, तो आपके यहाँ पे नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट्स कितने हो गए 3। ठीक है, लेकिन इसके अंदर हमें ये बात भी ध्यान रखनी है, अगर हमारी जीरोज़ जो हैं वो बाद में लगी होंगी तो वो उन ज़ीरोज़ को हम सिग्निफिकेंट डिजिट्स के अंदर ही काउंट करेंगे। फॉर एग्जांपल 0.3780 है तो यहाँ पे नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट डिजिट्स कितने हो जाएंगे 4।
ठीक है, अब इस एग्जाम्पल से कंसिडर करते हैं। हमारे पास एक क्वेश्चन है सेवन पॉइंट वन एट फाइव। सबसे पहले हमारा काम ये है कि हमें उसको नॉर्मलाइज फ्लोटिंग पॉइंट नंबर के अंदर कन्वर्ट करना है एंड then हम उसका number of significant digits find out करेंगे। इसको हम कन्वर्ट करेंगे नॉर्मलाइज फ्लोटिंग पॉइंट नंबर के अंदर, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी zero point seven one eight five into ten to power one. ठीक है, अब हमें फाइंड आउट करना है कि इसके अंदर Significant digits कितने हैं। इसके अंदर आपका जो लीडिंग ज़ीरो है आप उसको रिमूव कर देंगे, बाकी कितने नंबर ऑफ डिजिट्स आपके रिमेनिंग है वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे आपके नंबर ऑफ Significant digits हो जाएंगे फोर। नेक्स्ट एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं ये वाला, इसको भी आप नॉर्मलाइज फ्लोटिंग पॉइंट के अंदर कन्वर्ट करेंगे और उसका सिग्निफिकेंट डिजिट फाइंड आउट करेंगे। विदाउट एन एफ पी के अंदर कन्वर्ट किए भी हम Significant digits फाइंड आउट कर सकते हैं। क्वेश्चन ये कहता है कि लीडिंग ज़ीरो को छोड़कर जो रिमेनिंग डिजिट्स बचते हैं वो हमारा सिग्निफिकेंट है। लीडिंग ज़ीरो, ये थ्री ज़ीरोज़ हैं, इसको हम छोड़ देंगे, कितने डिजिट्स हो गए वन टू थ्री फोर फाइव, तो नंबर ऑफ Significant digits कितने हो जाएंगे फाइव। लेकिन फिर भी हम इसको नॉर्मलाइज फ्लोटिंग पॉइंट के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। इसका आंसर आ जाएगा, इसको पॉइंट को इधर शिफ्ट करना है, zero point five four six seven zero into ten to power minus two. कितने Significant digits हैं आप काउंट कर लीजिए, one two three four five, right. इसको भी पहले एन एफ पी के अंदर कन्वर्ट करते हैं। वैसे आप बिना उसके कन्वर्जन के भी आप number of significant digits find out कर सकते हैं। सबसे पहले हम कन्वर्ट कर लेते हैं इसको। इस पॉइंट को इधर शिफ्ट करना है लेफ्ट की तरफ, हमारे पास आंसर आ जाएगा, मैं डायरेक्टली लिख रही हूँ four zero one three two five zero into ten to power two. आप काउंट कर लीजिए कितने हैं, one two three four five six seven, तो आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा सेवन। इस तरह से आप इसको एन एफ पी के अंदर फर्स्टली कन्वर्ट करेंगे and then number of significant digit आप फाइंड आउट कर लेंगे। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं, एग्जाम्पल ऑफ साइंटिफिक नोटेशन। ये हमें वैल्यू जो है वो साइंटिफिक नोटेशन में गिवन है, दैट इज़, uh, पावर्स में गिवन है। आपको इसके अंदर फाइंड आउट करना है कि इसके नंबर ऑफ Significant डिजिट कितने होंगे। अब इसके अंदर आपको वही रूल यूज़ करना है कि जो लीडिंग ज़ीरो है उसको छोड़कर जितने रिमेनिंग वैल्यूज़ बचती हैं उनको अगर आप काउंट कर लें तो आप सिग्निफिकेंट डिजिट फाइंड आउट कर लेते हैं। कितने नंबर इसके अंदर कोई लीडिंग ज़ीरो तो है नहीं है, आगे ज़ीरो तो कुछ नहीं लगा हुआ, तो कितने नंबर ऑफ डिजिट्स हैं ये वन टू थ्री, तो दैट मीन्स इसके अंदर सिग्निफिकेंट डिजिट कितने हो जाएंगे थ्री। नेक्स्ट आप बताइए इसके अंदर कितने Significant digits होंगे, कोई लीडिंग ज़ीरो नहीं है, वन टू थ्री फोर, तो आंसर क्या आ जाएगा फोर। जैसे मैंने आपको प्रीवियस एग्जाम्पल में बताया, अगर ज़ीरो जो है वो बाद में लगा हुआ है तो वो एक नंबर की तरह कंसीडर होगा, लेकिन अगर वो लीडिंग है तो उसको कंसीडर नहीं करेंगे। नेक्स्ट स्टेप एग्जाम्पल यही कंसीडर कीजिए, इसके अंदर भी ज़ीरोस बाद में लगे हैं, इसको भी आप काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पे भी आपकी नंबर ऑफ Significant digits कितने हो जाएंगे फाइव। तो ये था हमारा concept of Significant digits. अब हम इसके नीड्स को डिस्कस कर रहे हैं।
Need of significant digits. हम, हमें Significant digits की ज़रूरत क्यों पड़ी? उसके पीछे का रीज़न ये है कि जो न्यूमेरिकल मेथड है वो हमें हमेशा ही अप्रॉक्सीमेटेड रिजल्ट देता है। एक्चुअल रिजल्ट क्या है वो हमें नहीं पता चल पाता। लेकिन अगर हम Significant digits का यूज़ करते हैं, हम एक कॉन्फिडेंट आंसर के ऊपर अराइव कर सकते हैं। दैट्स वाई हम significant figures का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ Error. जो Error है वो किस कारण से आते हैं? ये जो एरर्स आ रहे हैं वो किस कारण से आ रहे हैं? क्योंकि हम वैल्यूज़ को सिग्निफिकेंट की तरह नहीं यूज़ कर रहे, इसलिए हमारे एरर्स आते हैं। एरर्स हमारे टू टाइप्स के हैं, non numerical and numerical. Non numerical के अंदर मॉडलिंग मिस्टेक्स और डेटा की प्रॉब्लम आती है, और न्यूमेरिकल एनालिसिस के अंदर राउंड ऑफ का Error आ सकता है, inherent Error आ सकता है और truncation Error आ सकता है। क्योंकि हम न्यूमेरिकल मेथड को पढ़ रहे हैं तो इसलिए हम ये सिर्फ तीन Error को ही डिस्कस करेंगे। ठीक है, अभी हम round off error को डिस्कस करेंगे। Round off error जो है वो जनरली आपका अरिथमेटिक ऑपरेशंस के साथ आता है। एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं, zero point three four six eight, हमें इसे राउंड ऑफ करना है। तो जनरली हम ये रूल फॉलो करते हैं कि अगर आपके पास कोई वैल्यू जो है वो फाइव से ज़्यादा है तो अपनी पहले वाली टर्म के अंदर वन प्लस कर देती है, वन का इंक्रीमेंट कर देती है। तो यहाँ पे अगर मैं इसको राउंड ऑफ करती हूँ अप टू थ्री डिजिट तक, तो मेरे पास जो आंसर आएगा थ्री फोर सेवन, ये मेरा आंसर होगा। राउंड ऑफ करने से हमारे पास ये राउंड ऑफ का Error आ जाता है। अब कुछ कंप्यूटर्स जो हैं वो आपके फाइनल आंसर को राउंड ऑफ कर देते हैं, जैसे कि हमने प्रीवियस के अंदर करा कि जो वैल्यू थी zero point three four six eight, इसको हमने थ्री डिजिट तक राउंड ऑफ कर दिया और आंसर आ गया हमारे पास zero point three four seven. लेकिन कुछ पीसेस जो होते हैं वो इसको राउंड ऑफ नहीं कर पाते, तो इसलिए वो डायरेक्टली उन वैल्यूज़ को चॉप ऑफ कर देते हैं। एक एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं zero point three six nine five seven three, तो उनको फोर डिजिट तक रखना था, तो वो क्या करेंगे, डायरेक्टली इन दो डिजिट को क्या करेंगे, चॉप ऑफ करेंगे, जबकि वो राउंड ऑफ कर सकते थे लेकिन उन्होंने नहीं किया और डायरेक्टली एक आंसर पे अराइव हो गए zero point three six nine five. बिल्कुल वैसे ही जैसे कि प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने नॉर्मलाइज फ्लोटिंग पॉइंट के अंदर वैल्यूज़ जो हैं वो कन्वर्ट की हैं, जो मेंटीसा के बाद वाली टर्म्स उसको हम चॉप ऑफ कर देते थे, बिल्कुल उस तरह से। एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं, ये वैल्यू हमारे पास zero point one three seven six eight four into ten to power three. मुझे इसको क्या करना है, राउंड ऑफ करना है, तो मेरे पास जो आंसर आएगा वो आएगा यहाँ मुझे, क्योंकि ये नॉर्मलाइज फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है तो मेंटीसा का रूल ये कहता है आप सिर्फ फोर डिजिट तक ही ले सकते हैं, तो या तो आप राउंड ऑफ कर देंगे, मतलब ये जो एट है ये वन डिजिट जो है वो सिक्स के अंदर प्लस कर देगा, या फिर ये दोनों वैल्यूज़ को चॉप ऑफ कर देगा। वो कंप्यूटर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो जो सिस्टम है आपका वो चॉप ऑफ कर रहा है कि वो राउंड ऑफ करता है। ज़ीरो पॉइंट अभी हम राउंड ऑफ कर रहे हैं ज़ीरो, इसको राउंड ऑफ करेंगे तो वैल्यू आएगी zero point one three seven seven into ten to power three. ठीक है, और अगर हम कोई और हाइपोथेटिकल कंप्यूटर कंसीडर करेंगे तो हो सकता है वो इस वैल्यू को राउंड ऑफ ना करके डायरेक्टली उसको चॉप कर दे। चॉप मीन्स वो इसको रिमूव कर देगा और यहाँ तक को ही आंसर दिखाएगा। Zero point one three seven six into ten to power three हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा। इन दोनों में से वो आंसर कुछ भी हो सकता है। इस Error को हम बोलते हैं राउंड ऑफ के Error. नेक्स्ट Error कंसिडर करते हैं inherent error. Next error is inherent error. Inherent error वो Error है जो एक फाइनाइट रिप्रेजेंटेशन ऑफ नंबर के कारण आता है। फॉर एग्जाम्पल वन बाई थ्री, अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो हमारा आंसर जो आएगा zero point three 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 three, जिसको हम ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री के ऊपर हम बार लगा देते हैं। सिमिलरली पाई की value three point one four something रहती है, या फिर सेवनटीन डिवाइडेड बाई थर्टी थ्री, इसकी भी value zero point five one five one five one up to so on, तो इसको भी हम zero point five one bar consider कर सकते हैं। तो दैट मीन्स वो Error जो एक फाइनाइट रिप्रेजेंटेशन ऑफ नंबर के कारण आते हैं, मतलब कि हमने टू डिजिट तक उसको फाइनाइट कर दिया, क्योंकि बार बार भी रिपीटिशन ही हो रहा था, इसलिए हमने उसको टू डिजिट तक ही फाइनाइट कर दिया। जैसे कि ज़ीरो पॉइंट फाइव वन, इसको हमने टू डिजिट तक ही फाइनाइट कर दिया। इस कारण से जो Error आते हैं उन्हें हम बोलते हैं inherent एरर्स। लास्ट हमारे पास Error है ट्रंकेशन। ट्रंकेशन मतलब लास्ट की वैल्यू को ट्रंकेट कर देना, रिमूव कर देना। ये जो Error है ये किस कारण से आते हैं? These errors are caused by the finite number of terms in the infinite series. Infinite का मीन्स ये है कि जो फाइनाइट ना हो, जिसका कोई टर्मिनेशन पॉइंट ना हो। फॉर एग्जाम्पल ई की power x is equal to one plus x plus x square by upon two factorial plus x three upon three factorial up to so on, ये हमें नहीं पता कहाँ तक ये लास्ट होगा। तो ये जो इनफाइनाइट सीरीज की वजह से जो Error आते हैं उनको हम क्या, कौन से एरर्स बोलते हैं? Truncation error. क्योंकि इन वैल्यूज़ को इनफाइनाइट नंबर तक तो कैलकुलेट करना काफ़ी डिफिकल्ट है, तो हम क्या करेंगे, इसको ट्रंकेट कर देते हैं। फॉर एग्जांपल ये अप टू सो ऑन तक जा रहा था, लेकिन हमें फाइंड आउट करना है इसके एग्जैक्ट वैल्यू, तो हम बाकी सारी वैल्यूज़ को ट्रंकेट करके, मतलब इन सब चीज़ों को छोड़कर जो यहाँ तक का जो आंसर आ होगा, यहाँ तक का जो आंसर होगा उसी को ही हम कंसिडर कर लेंगे, राइट। ऑल इन ऑल अगर बात करें तो सबसे जो डिफ़िकल्ट Error है जिसको फाइंड आउट करना मुश्किल रहता है वो है हमारे पास राउंड ऑफ का Error, क्योंकि truncation error जो है वो भी आ, कुछ लिमिट तक एक्यूरेट वैल्यू हमें दे देता है। ट्रंकेशन से हमें कुछ एक पर्टिकुलर लिमिट तक एक्यूरेट वैल्यू मिल जाती है, लेकिन राउंड ऑफ के Error से हमें एक्यूरेट वैल्यू मिलना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। ठीक है, अगर हम ऑल ओवर कंसिडर करें तो ट्रंकेशन का जो Error है उसको फिर भी रेक्टिफाई किया जा सकता है, लेकिन जो राउंड ऑफ का Error है उसको रेक्टिफाई करना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। ये था हमारा कंप्लीट कंसेप्ट Significant figures का और टाइप्स ऑफ Error का। प्रीवियस वीडियो में ये कुछ मैंने प्रॉब्लम्स दी थी, प्रॉब्लम्स फॉर प्रैक्टिस। इसके आंसर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। If you have any query then please ask in the comment section, और आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं at the I D given in the description box. Thanks for watching.